बसोली का इतिहास एकदम एक विशाल समंदर की तरह है जिसमें जितना डूपते जाएंगे उतनी जादा गहराईयों में नई नई चीजें मिलेंगी बसोली के इतिहास की शुरुवात हमने सिकंदर और डोगरा के बीच में हुए युद्ध से की थी और उसके बाद में ये बताया गया था कि बसोली का नाम करन कैसे हुआ बसोली में पाल वंचका सूरे ओदे किस तरह से हुआ आज हम उस खास राजा की बात करने जा रहे हैं जिसका बसोली में सवर्न अक्षरों में नाम लिखा गया है आज हम बात करेंगे राजा भूपत पाल की महज उनकी उमर बस 22 साल ही थी जब उनके पिता श्री कृष्ण पाल सवर्ग सिधार गए और इस युवा उम्र में ही उन्होंने ये राजपार्ट का काम संभाला उनके बारे में और भी बहुत सीरोचक बाते हैं जो सुनने में बेशक अर्थी शोक्ति लगेंगी प्रंतु सत्य हैं वे हर रोज एक बकरा और सोला सैर चावल का भोजन करते थे 22 साल की उम्र में ही वे इतने ताकतवर थे कि आसपास वाले उनकी शक्ति देकर सदा परिशान रहते थे वही समय बसोली और नूरपूर की दुश्मनी का कारण भी बना वहां का राजा जगत सिंख अपनी ताकत को बढ़ा चुका था वही चमबा को अपने अधीन करने के बाद उसकी नजर बसोली पर थी उसने बसोली को अपने अधीन करने के लिए चल और दोखे का रास्ता अपनाया उसके मुगल समरार के दरवारियों के साथ काफी अच्छी दोस्ती थी इसी का फाइदा उठाते हुए उन्होंने राजा भूपत पाल को मुगल दरवार में बुलाया और ढोके से उन्हें अपनी कैद में ले लिया और दान गली के किले में बंद कर दिया राजा जगत सिंग ने बुसोली पर अपना अधिपत्य स्थापित किया और कुछ पैसे दे के राजा भूपत पाल के परिवार को वहां से निकाल दिया वहीं भूपतपाल का चाचा गंदर्वपाल जो उस समय भूपतपाल के वजीर हुआ करते थे उनने भूपतपाल के परिवार को लिया और कहीं गाओं में जाके बस गए पर कहानी यहां खत्म नहीं होई थी बलकि इसके बाद ही बसोली के सवर्न वविश्य के निर्मान की शुरुआत हुई 14 साल बाद मोका देखते ही राजा भूपतपाल नजर बंदी में लगे सैनिको को मार कर वहां से फरार हो गए और वापिस अपने स्थान पर आ पोँचे अपने राजपाट की हालत दे कर वह बहुत ही परिशान थे और मजबूरन उन्हें जंगलों में घूमना पड़ा जंगल में लगे आग की तरह ही जंगल में ये बात फैल चुकी थी कि राजा भूपतपाल मुगलों की कैट से फरार हो चुके हैं और यहीं कहीं जंगल में उन्होंने अपना बसेरा लिया हुए उस समय राजा की चप्पल भी तूटी होई थी बस चप्पल बनाने के लिए वैक मोची के पास पूंचे तो मोची ने उनका पाओं और साथ में हटा कटा श्रीट दे के ही अनुमान लगा लिया कि ये राजा भूपतपाल हैं उन्होंने उस मोची के हाथ में संदेश बेजा और अपने सभी रिष्टेदारों को उस जंगल में बुला लिया कुछ समय पर श्रीक्षन देने के बाद उन्होंने वहीं अपनी सैना तयार कर ली और तीर और तलवारों के साथ बसोली में हमला बोल दिया वही नूरपूरी हकूमत ने अपनी जान बचाई और वहां से भाद और फिर से राजा भूपतपाल ने अपनी बसोली की जागिर को संभाला 22 जुलाई 1627 में वैब बसोली के फिर से राजा बने और फच्छ जंग को अपना वजीर बनाया इसके बाद राजा भूपतपाल ने नूरपूर की सियासत पर हमला बोल दिया और नूरपूर से लेके चमबा तक अपने आधिन ले दिया इसके बाद अपनी एक विशाल सैना संगटित की और भडू फिर भदरवा को अपने आधिन लिया अपबारी थी किष्टवार की अपनी एक सैनने टुकडी के साथ उन्होंने किष्टवार पर हमला कर दिया और वहीं से नीलकंट शिवलिंग लेकर वै बुसोली में आये और वहां की राजकुमारी से बिवा कर लिया रावी की सरहत की किनारे सदेव नूरपूर के अकरमनकारियों का खत्रा बना रहता था सुरक्षा के लिए ही रावी नदी के किनारे के जंगलों को साफ करवाया गया और बुसोली के महल के निर्मान का कारे शुरू हुआ और वही महल उस समय राजा भूपत पाल के सफल साशन का परतीक था जैसा कि सभी जानते हैं हर एक सिक्य के हमेशा दो पहलू होते हैं और हर कारे के पीछे मासूम लोगों का बलीदान शायद यही पालवंच के पतन का कारण बना और वही महल भी जो कभी भुसोली की शक्ती का परतीक हुआ करता था और वही इस समय खंडर बना पड़ा है उन सब के बारे में हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे इससे पहले बनी जो वीडियो को देखना चाहते हैं तो लिंक मैं नीचे देदूँगा वहाँ से जाके देख सकते हो अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जै भारत